तो अगर आपका बजट है पंद्रह हज़ार रुपये और आप एक 5G फ़ोन ढूंढते हो मार्केट में जाके, तो मोस्टली 5G फ़ोन्स आपको एक नॉच वाली एलसीडी डिस्प्ले दे रहे हैं। लेकिन आई थिंक ये फ़ोन इस चीज़ को चेंज करने वाला है। इस फ़ोन का नाम है इन्फिनिक्स का नोट थर्टी फाइव जी। काफ़ी यूनिक चीज़ें लेके आता है, सब चीज़ें बात करते हैं। पहली बार इस चैनल पर आए हो तो मेरा नाम है प्राफिक, प्लीज़ सब्सक्राइब करना अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है। पहले इस फोन को अनबॉक्स करोगे तो बॉक्स के अंदर लिटरली आपको सब कुछ मिलता है, phone cover, charger, type C cable और सब कुछ का मतलब इवन यहाँ पे एक प्रॉपर टेम्पर्ड ग्लास भी दिया है। देख के काफ़ी अजीब और काफ़ी अच्छा लगा। वैसे डिज़ाइन की बात करते हैं तो ये आपको एक मैट फिनिश देता है, काफ़ी बॉक्सी डिज़ाइन है, काफ़ी सिंपल और क्लीन डिज़ाइन है। फ्लैट एजेस हैं, फ्लैट कैमरा है और एजेस के साइड पे आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है जो कि काफ़ी फास्ट और हर बार काम कर रहा है। बट एक चीज़ डिज़ाइन में जरूर है कि फ़ोन काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, सिंगल हाथ से यूज़ करना थोड़ा सा मुश्किल है और इवन काफ़ी ज़्यादा भारी है। वेट चेक करोगे दो सौ सात ग्राम तक पहुंच जाता है, तो हाँ हैवी आपको ये फ़ोन काफ़ी फील होगा। खैर बिल्ड काफ़ी अच्छी है, पूरा प्लास्टिक से बना हुआ है चारों तरफ से एंड फ़ोन काफ़ी सॉलिड फील होता है। आई पी फिफ्टी थ्री की रेटिंग भी है, तो नॉर्मल वाटर के स्प्लैशेस से भी यहाँ पे कुछ नहीं होने वाला, तो बिल्ड ओवरऑल काफ़ी अच्छी है। लेकिन जिस चीज़ से हमने वीडियो की शुरुआत की थी वो डिस्प्ले की बात की थी, तो जैसे आप कंपटीशन देखोगे मोस्टली सारे फोन्स ना आपको एक नॉच वाली एलसीडी डिस्प्ले दे रहे हैं और इवन कुछ तो यार सिक्सटी हर्ट्ज की भी डिस्प्ले दे रहे हैं। खैर इस फोन में आपको एक पंच होल वाली एलसीडी डिस्प्ले मिलती है, ये एक फुल एचडी डिस्प्ले है और पंच होल होने के साथ साथ यहाँ पे बेजल्स भी चेक करोगे, बेजल्स भी इन लोगों ने काफी अच्छे रखे हैं। खैर इस डिस्प्ले की क्वालिटी वगैरह देखोगे तो आपको डिटेल्स भी काफी अच्छी मिलती है, कलर्स प्रोडक्शन वगैरह भी काफी अच्छा है। यूट्यूब पे आप फोर्टीन फोर्टी पी पे वीडियो देख सकते हो, बिना अटके आसानी से चल जाती है। इवन वाइड वन एल वन भी दिया है तो नेटफ्लिक्स वगैरह आप देखते हो तो यहाँ पे वो भी फुल एचडी में चल जाता है और इवन यहाँ पे वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी है। तो डिस्प्ले यूज करने में स्मूथ भी फील होती है। आउटडोर में लेके जाते हो, डायरेक्ट सनलाइट में तो नहीं, लेकिन आउटडोर में भी आप यूज कर सकते हो। तो हाँ फाइनली कंपटीशन से तो एटलीस्ट इन लोगों ने अच्छा काम किया है, एक पंच होल वाली एलसीडी डिस्प्ले दी है, लेकिन स्पीकर्स के अंदर एकदम किलर काम किया है इन लोगों ने। आपको यहाँ पे ड्यूल स्पीकर मिलते हैं और हेडफोन जैक भी है, एक ऊपर स्पीकर है एक नीचे स्पीकर है। और अगर आप ऊपर वाले स्पीकर को ध्यान से देखोगे तो वहां पे JBL लिखा है, इसका मतलब क्या है, स्पीकर जो है JBL वालों ने ट्यून किए हैं एंड मेरे हिसाब से one of the best speaker है। इवन बीस हजार के भी नीचे ऐसे स्पीकर आपको नहीं मिलते, बहुत ज्यादा लाउड, काफी अच्छी डिटेल प्रोड्यूस कर रहे हैं और स्पेशली जो ये बेस प्रोड्यूस कर रहे हैं वो बहुत ही अच्छी है एंड काफी कमाल के one of the best speakers आपको मिलते हैं। खैर सबसे ज्यादा लोग कंफ्यूज होते हैं इसके सॉफ्टवेयर को लेके, वो कैसा है। तो पहले तो ये लेटेस्ट चल रहा है जो है एंड्रॉइड थर्टीन, यहाँ पे आपको एक मेजर अपडेट मिलेगा जो है एंड्रॉइड फोर्टीन और वैसे ही अपडेट के मामले में थोड़े से स्लो है तो इस चीज का ध्यान रखना। लेकिन उसके अलावा सॉफ्टवेयर एकदम, पहले तो आपको कोई एड्स नहीं मिलती, सिर्फ एक पाम स्टोर है, उससे आपको एक नोटिफिकेशन मिलती है, उसे बंद कर दोगे उसके बाद एक भी आपको एड्स नहीं मिलती, तो ये चीज काफी अच्छी है। इवन यहाँ पे ब्लोटवेयर भी काफी कम किया है। इन्फिनिक्स के यहाँ पे खुद के सात ऐप आपको मिलते हैं और यहाँ पे थर्ड पार्टी ऐप सिर्फ आपको तीन मिलते हैं, तो ब्लोटवेयर भी इस बार कम किया है। और इनका सॉफ्टवेयर ऐसा है ना कि यहाँ पे बहुत ज्यादा फीचर और बहुत ज्यादा अपडेट नहीं आते, तो जिस तरीके से चलता रहा है दो तीन साल से, यहाँ पे सारी चीजें काफी स्टेबल है, कोई मेजर आपको बग नहीं मिलेगा, हर चीज काफी रिस्पॉन्सिव फील होगी। एनिमेशंस वगैरह भी आपको काफी अच्छे मिलते हैं। इवन फीचर्स के अंदर भी, जैसे यूट्यूब के अंदर भी ये पिप मोड सपोर्ट करता है और काफी अच्छी तरीके से सपोर्ट करता है। आपको फोल्डर्स के अंदर ही विजेट्स वगैरह का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे आप ऐप लॉक लगा सकते हो, ड्यूल ऐप्स क्रिएट कर सकते हो, सॉफ्टवेयर के थ्रू रैम भी बढ़ा सकते हो, गेम मोड वगैरह आपको सब मिलता है। इवन यहाँ पे गूगल का डायलर नहीं है, यहाँ पे आप चुपके से कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हो, यहाँ पे इन्फिनिक्स का डायलर है। तो हाँ यहाँ पे दो चीजों का ध्यान रखना है, अपडेट्स थोड़े से आपको स्लो मिलेंगे और ये आइकन्स का जो शेप है वो थोड़ा सा अजीब है। इन दो चीज़ों के अलावा आपको सॉफ्टवेयर में कोई परेशानी होगी नहीं, इवन परफॉर्मेंस के अंदर भी। यहाँ पे मीडियाटेक का 6080 एक नया प्रोसेसर है, L P D R four X RAM है, चार जी बी रैम आपको मिलती है एक वेरिएंट में, एक वेरिएंट में आपको आठ जी बी रैम मिलती है। पहले आपको मैं इसके स्कोर्स दिखा देता हूँ। कॉम्पिटिशन से कंपेयर करोगे जैसे मीडियाटेक का 6020 या मीडियाटेक का 810, तो कॉम्पिटिशन से तो इसका प्रोसेसर अच्छा है। इवन स्टोरेज स्पीड्स भी आप देख लो, स्टोरेज स्पीड्स भी काफी अच्छे आ रहे हैं। एंड नॉर्मल टास्क में ये फोन बिल्कुल भी नहीं अटकेगा, आप कुछ भी कर लो। जैसे मैं पहली बार आपको ऐप ओपन करके दिखा देता हूँ, बैकग्राउंड से सब कुछ क्लोज करता हूँ और पहली बार भी ऐप ओपन करते हो तो काफी जल्दी खुलते हैं। और मैं आठ जी बी रैम वाला वेरिएंट यूज कर रहा हूँ तो उसकी वजह से मैंने जितने भी ऐप खोले वो बैकग्राउंड में रहते हैं, तो परफॉर्मेंस अच्छी है, नॉर्मल टास्क में बिल्कुल नहीं अटकेगा। इवन गेमिंग भी आप इस पर कर सकते हो। जैसे bgmi जो है इसमें स्मूथ प्लस अल्ट्रा में चल जाता है, यानी forty F P S and forty F P S काफी ज्यादा कॉन्स्टेंट है। वैसे अगर आप जायरो प्लेयर हो तो यहाँ पे जायरो सेंसर भी दिया है। खैर सेंसर्स के अंदर यहाँ पे सारे सेंसर दिए हैं, कोई कटौती नहीं की है। लेकिन अगर आप जायरो प्लेयर हो तो जायरो के साथ अच्छी तरीके से खेल सकते हो, बिल्कुल भी डिले नहीं है। बट सबसे बढ़िया बात इस प्रोसेसर की लगी कि ये फोन ज्यादा गर्म नहीं होता। पहले तो इसका थ्रोटल टेस्ट देखो, मोस्टली ग्रीन में रहता है। और गेमिंग के दौरान अगर आप चार्जिंग पे लगा के खेलते हो तो यहाँ पे एक यूनिक फीचर है बाईपास चार्जिंग, इसको आपको गेम मोड में जाके ऑन करना पड़ेगा। उससे क्या होगा कि जैसे ही फोन की परसेंटेज थर्टी परसेंट से ऊपर जाएगी तो डायरेक्टली जो करंट होता है ना वो सीधे मदरबोर्ड में ही भेजने लग जाता है। और इसका फायदा ये होगा कि फोन ज्यादा गर्म नहीं होगा, इवन गेमिंग के दौरान आप चार्जिंग पे लगा के फोन को खेलोगे। तो ये काफी एक यूनिक चीज है। वैसे ये वीडियो भी आपको थोड़ी सी यूनिक लग रही है तो दो काम आप कर सकते हो, लाइक एंड शेयर कर देना, इससे ये वीडियो भी चल जाएगी और ये चैनल भी चल जाएगा, क्योंकि हम कैमरे की बात करने जा रहे हैं। यहाँ पे आपको एक ही कैमरा मिलता है जो कि मेन है एक सौ आठ मेगापिक्सल का। इसे आप दिन में यूज करते हो तो आपको डिटेल्स मिलती हैं, जूम करने पे काफी अच्छी डिटेल्स हैं, स्किन टोन्स कलर्स भी अच्छे हैं। कभी कभार जहां ज्यादा लाइट होती है वहां पे थोड़े से कलर्स ऊपर नीचे हो जाती है, बैकग्राउंड काफी ज्यादा बूस्ट हो जाता है, तो ये चीज का ध्यान रखना। इसके अलावा पोर्ट्रेट शॉट्स वगैरह और एज डिटेक्शन वगैरह भी आपको अच्छा मिलता है। इवन रात में यूज करते हो काफी ब्राइट इमेजेस है, यहाँ पे भी आपको डिटेल मिलती है, स्किन टोन्स और कलर्स भी अच्छे हैं। रात के हिसाब से भी काफी सही काम कर रहा है, लेकिन सेल्फी कैमरा जरूर थोड़ा सा आपको निराश करेगा। यहाँ पे सोलह मेगापिक्सल की सेल्फी है, दिन में थोड़ी सी आपको डिटेल कम फील होगी। खैर स्किन टोन्स और कलर्स तो आपको अच्छे मिलते हैं, लेकिन पोर्ट्रेट शॉट्स में हल्का सा लाइट कंट्रोल में दिक्कत है। लाइट काफी ज्यादा हो जाती है पोर्ट्रेट शॉट जब आप खींचते हो, बैकग्राउंड में कुछ भी नहीं दिखता, तो ये चीज को फिक्स करने की जरूरत है। लेकिन रात में यूज करते हो तो थोड़ा सा ज्यादा डिसअपॉइंट हो गए, कलर्स थोड़े से ज्यादा फेड हो जाते हैं। उसके अलावा डिटेल्स भी आपको काफी कम मिलती हैं। वैसे जितनी भी फोटोज मैंने पीछे दिखाई है सारी गूगल ड्राइव में सेव कर दी है, आप खुद जाके भी देख सकते हो। लेकिन नेटवर्क के अंदर इन लोगों ने कमाल किया है। पहले तो यहाँ पे अगर आप फोर जी चलाते हो तो फोर जी प्लस एकदम कॉन्स्टेंट है। फाइव जी के अंदर यहाँ पे चौदह फाइव जी के बैंड मिलते हैं, सारे इंपॉर्टेंट बैंड्स मिलते हैं। फिर यहाँ पे सिम स्लॉट ऐसा है जहाँ पे आप दो सिम और एक एस डी कार्ड एक साथ यूज कर सकते हो। और फाइव जी के साथ साथ यहाँ पे एन एफ सी का भी सपोर्ट है, तो ये बहुत एक यूनिक फीचर है क्योंकि पंद्रह हजार के नीचे कोई फोन देता नहीं। खैर बैटरी के अंदर भी इन लोगों ने अच्छा काम किया है, पांच हजार एम एच की आपको बैटरी मिलती है और फोर्टी फाइव वॉट का चार्जर बॉक्स के अंदर ही मिलता है। और इवन यहाँ पे रिवर्स चार्जिंग भी है, तो आप इस फोन से दूसरे फोन भी चार्ज कर सकते हो और इवन अपने ईयरफोन्स वगैरह भी इससे चार्ज कर सकते हो। तो हाँ, काफी यूनिक फीचर लेके आता है। और आखिरी में ओवरऑल इस फोन को देखा जाए तो मैंने दो दिन ही यूज किया है, लेकिन इसमें सिर्फ एक ही कमी मुझे फील हुई, वो है सेल्फी कैमरा। इसके अलावा फोन में काफी चीजें अच्छी हैं, स्पेशली पंद्रह हजार के हिसाब से। स्पेशली इसके जो स्पीकर्स हैं वो तो यार बहुत ही कमाल के हैं। डिस्प्ले में भी आपको पंच होल मिलती है, बेजल्स भी काफी अच्छे रखे हैं, परफॉर्मेंस भी अगर आप कॉम्पिटिशन से कंपेयर करोगे वो भी अच्छी लग रही है। खैर आप लोग बताओ कमेंट सेक्शन में, वहां डिस्कस करते हैं कि पंद्रह हजार में कैसा फोन है।
होप आप लोग को वीडियो पसंद आई हो। मैं ऐसी सिंपल वीडियोस बनाता हूँ, स्ट्रेट टू द पॉइंट, इधर उधर की बात नहीं, ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो। तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पे करना अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है, और इवन लाइक एंड शेयर कर दो अपने दोस्तों यारों के साथ ताकि चैनल जल्दी ग्रो हो जाए और ये वीडियो भी चल जाए। अगर आपको कोई सवाल रह गया वो भी कमेंट सेक्शन में पूछना। मिलते हैं आप लोग अगली वीडियो में। Thanks for watching and love for all.